नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ पे। आप देख सकते हैं आज यहाँ पर बात करेंगे Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 की। सीबीओ नवलगढ़ झुंझुनू ने 10 अक्टूबर 2024 को एक पत्र अपने पीओ समस्त ब्लॉक नवलगढ़ को पत्र लिखकर Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 में संविदा कार्मिकों की NPS कटौती सहित अन्य कटौतियां किस प्रकार से करनी है और क्या कुछ यहां पर पूरी अपडेट है, इस Video में जानेंगे। यहां पर डायरेक्शन जारी कर दिए हैं। आप देख सकते हैं इन्होंने स्पष्ट रूप से लिखा है कि श्रीमान शासन उप सचिव प्रारंभिक शिक्षा आयोजना विभाग राजस्थान जयपुर के पत्रांक दिनांक 19 सितंबर 2023 व श्रीमान निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के पत्र क्रमांक 14 सितंबर 2023 एवं श्रीमान संयुक्त शासन सचिव वित्त बीमा जयपुर के आदेश क्रमांक आदेश दिनांक 14 अगस्त 2023 एवं श्रीमान जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय प्रारंभिक शिक्षा झुंझुनू के आदेश दिनांक 13 फरवरी 2024 की अनुपालना में संविदा कार्मिकों की Contractual रूल्स 2022 के तहत जो भी कार्मिक लगे हुए हैं उनकी NPS राशि अनिवार्य रूप से जमा करवाई जानी थी। तो दोस्तों इन्होंने गाइडलाइन यहाँ पर जारी की, चाहे वो प्रारंभिक शिक्षा विभाग हो, चाहे निदेशक महोदय हो, चाहे संयुक्त शासन सचिव वित्त हो, चाहे डीओ जिला शिक्षा अधिकारी जो जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय हो, प्रारंभिक शिक्षा झुंझुनू हो, उन्होंने गाइडलाइन जारी करते हुए स्पष्ट रूप से कहा गया था कि जो जो कार्मिक Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 में नियोजित हैं उनकी अनिवार्य रूप से NPS नेशनल पेंशन स्कीम के तहत NPS जमा करवाई जानी अनिवार्य रूप से थी, कंपलसरी थी, यानी कि आपको बच नहीं सकते, आपको जमा करवानी ही पड़ेगी। इन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि NPS राशि अनिवार्य रूप से जमा करवानी थी। इस संबंध में समस्त सब डीडीओज को पुनः आदेशित किया जाता है। तो दोस्तों इन्होंने इस संबंध में पूर्व में भी आदेश जारी किए गए थे, साथ ही साथ अब यहाँ पर कुछ गाइडलाइन अपने सब डीडीओज को यहाँ पर जारी की है। पहली जो गाइडलाइन है इन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि प्रत्येक संविदा कार्मिक बैंक में स्वयं अपना NPS खाता खुलवाएगा, यानी कि NPS खाता खुलवाने की जिम्मेदारी केवल और केवल संविदा कर्मचारी की है, वो बैंक में अपना जो NPS खाता खुलवाएगा। हर माह मिलने वाले पारिश्रमिक की 20% राशि NPS खाते में जमा करवाकर रसीद सब डीडीओ को प्रस्तुत करेगा। साथ ही इन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि जो 20% की जो राशि है NPS की, वो यहाँ पर संविदा कर्मचारी खुद जमा कराएगा, यानी कि 16,900 है।
उसकी सैलरी तो दस परसेंट सोलह सौ नब्बे होता है और इसकी बीस परसेंट जो राशि है वो आपको खुद को जमा करवानी है NPS खाते में। इसके बाद में जमा करवाने के बाद में जो आप जमा करवाई गई रसीद जो है वो आप सब डीडीओ को प्रस्तुत करेंगे। साथ ही संबंधित सब डीडीओ रसीद प्राप्त कर कार्मिक को मिलने वाले मासिक पारिश्रमिक के 10% तक राशि का वेतन बिल से पुनर्भरण करेगा। यानी कि स्पष्ट रूप से इन्होंने कहा कि सबसे पहले NPS जो खाता है वो संविदा कर्मचारी द्वारा खुलवाया जाएगा। हर माह मिलने वाले पारिश्रमिक की 20% जो राशि है NPS खाते में संविदा कर्मचारी खुद जमा करवाएगा। साथ ही जमा करवाई गई रसीद जो है वो सब डीडीओ को प्रस्तुत करेगा। साथ ही जो सैलरी का 10% है मैक्सिमम वो यहाँ पर आपको पुनर्भरण किया जाएगा। सब डीडीओ जो है रसीद प्राप्त करके कार्मिक को मिलने वाले मासिक पारिश्रमिक के 10% राशि का वेतन बिल से पुनर्भरण करेंगे, यानी कि सैलरी बिलों से इनको रिम्बर्स यहाँ पर करेंगे। साथ ही इन्होंने कहा है हर माह वेतन बिल प्रस्तुत करने से पूर्व कार्मिक से रसीद प्राप्त कर NPS राशि जमा करा दिए जाने का प्रमाण पत्र इस कार्यालय को अनिवार्य रूप से प्रस्तुत करें। साथ ही साथ इन्होंने कहा कि जो भी शिक्षा विभाग में संविदा पर जो कार्मिक लगा हुआ है, जिनका Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 में अडॉप्शन हो चुका है, ऐसे कार्मिकों के हर माह वेतन बिल प्रस्तुत करने से पूर्व कार्मिक से जो NPS जमा की जो रसीद है वो यहाँ पर प्राप्त करेगा सब डीडीओ, और प्राप्त करने के बाद में जो प्रमाण पत्र है वो सब डीडीओ जो जारी करेगा और जो संबंधित सीबीओ कार्यालय उसमें यहाँ पर प्रस्तुत करेगा। साथ ही इन्होंने कहा है डीडीओ द्वारा इन कार्मिकों की NPS राशि सीधे वेतन बिलों से काटी नहीं जानी है। तो दोस्तों इन्होंने स्पष्ट रूप से चार प्रकार की गाइडलाइन जारी की है। साथ ही इन्होंने कहा कि सैलरी से किसी भी प्रकार की डिडक्शन है, चाहे वो NPS की या अन्य कोई भी डिडक्शन है, वो आपको जब कटौती यहाँ पर नहीं करनी है। सैलरी से या वेतन बिलों से किसी भी प्रकार की कटौती नहीं करनी है। आप देख सकते हैं मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी समग्र शिक्षा पंचायत समिति नवलगढ़ के हस्ताक्षरों से यहाँ पर जो गाइडलाइन है अपने समस्त पीओज को यहाँ पर जो ब्लॉक नवलगढ़ के अधीन आते हैं उनको यहाँ पर गाइडलाइन जारी की है। एक बार फिर से बता देता हूँ, इन्होंने विभिन्न आदेशों का रेफरेंस देते हुए कहा है कि जो कार्मिक Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 के तहत अडॉप्टेड हैं उनके लिए श्रीमान शासन सचिव उप सचिव प्रारंभिक शिक्षा आयोजना राजस्थान विभाग राजस्थान के पत्र दिनांक 19 सितंबर 2023, श्रीमान निदेशक प्रारंभिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के पत्र क्रमांक 14 सितंबर 2023, श्रीमान संयुक्त शासन सचिव वित्त बीमा जयपुर के आदेश क्रमांक 14 अगस्त 2023 एवं श्रीमान जिला शिक्षा अधिकारी मुख्यालय प्रारंभिक शिक्षा झुंझुनू के आदेश क्रमांक दिनांक 13 फरवरी 2024 की अनुपालना में Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 के अंतर्गत जो कार्यरत कार्मिक हैं उनकी NPS राशि अनिवार्य रूप से कंपलसरी रूप से आपको जमा करवाई जानी थी। अतः इस संबंध में सब डीडीओज को पुनः यहाँ पर आदेशित इन्होंने किया है। पुनः यहाँ पर चार प्रकार की गाइडलाइन जारी की है। पहली जो गाइडलाइन है, इन्होंने कहा कि प्रत्येक संविदा कर्मचारी बैंक में स्वयं अपना NPS खाता खुलवाएगा। हर माह मिलने वाले पारिश्रमिक की 20 प्रतिशत राशि NPS खाते में जमा करवाकर जमा की गई रसीद सब डीडीओ को प्रस्तुत करेगा। सबसे पहले इन्होंने कहा कि जो NPS खाता है वो संविदा कर्मचारी खुलवाएगा, हर माह मिलने वाले पारिश्रमिक का 20 परसेंट राशि NPS खाते में जमा करवाएगा और यहाँ पर जो रसीद है वो अपने सब डीडीओ को प्रस्तुत करेगा। साथ ही संबंध दूसरी जो गाइडलाइन है, इन्होंने कहा कि संबंधित सब डीडीओ रसीद प्राप्त कर कार्मिक को मिलने वाले मासिक पारिश्रमिक के 10 प्रतिशत तक राशि वेतन बिलों से पुनर्भरण रिम्बर्समेंट करेगा। तीसरी जो गाइडलाइन है कि हर माह वेतन बिल प्रस्तुत करने से पूर्व कार्मिक से जो सब डीडीओ वो रसीद NPS जमा कराने की रसीद प्राप्त करेगा और एक प्रमाण पत्र जो है वो यहाँ पर जारी करेगा और उस प्रमाण पत्र को कि सभी संविदा कर्मचारियों की NPS जमा करा दी गई है कटौती, वो यहाँ पर सीबीओ कार्यालय में प्रस्तुत करेगा। बाद में यहाँ पर डीडीओ द्वारा इन कार्मिकों की NPS राशि सीधे वेतन बिलों से नहीं काटी जानी है। इन्होंने स्पष्ट रूप से भी कहा है कि किसी भी प्रकार की जो वेतन बिलों से है किसी भी प्रकार की कटौती नहीं करनी है। संविदा कर्मचारी द्वारा NPS खाता खुद सेल्फ द्वारा खुलवाया जाएगा, खुद खुलवाएगा, 20 परसेंट की राशि जमा कराएगा, राशि जमा कराने की रसीद प्रस्तुत करेगा सब डीडीओ को। सब डीडीओ पारिश्रमिक का अधिकतम 10 प्रतिशत वेतन बिलों से पुनर्भरण करेगा। साथ ही हर माह वेतन बिल प्रस्तुत करने से पूर्व कार्मिक से रसीद प्राप्त करेगा NPS जमा करवाने की और एक प्रमाण पत्र कि NPS सभी संविदा कर्मचारियों की जमा करवा दी गई है वो सीबीओ कार्यालय को प्रस्तुत करेगा। साथ ही साथ इन्होंने सीबीओ ने सीबीओ ने डायरेक्शन भी जारी किए हैं कि संविदा कर्मचारियों के वेतन बिलों से किसी भी प्रकार की कटौती सीधे नहीं करनी है। Video पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। आपके अपने यूट्यूब चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ को सब्सक्राइब या सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।